जीवन में कभी कभी कुछ कुछ छोटी छोटी बातें जब मन के विरुध हो जाती हैं, तब भी इनसान बहुत विचलित हो जाता है, और इतना नाराज हो जाता है मुझसे कि गुसे में गलत शब्दों का प्रयोग भी करता है, अपनों के साथ दुर्व्यवार भी कर देता है लेकिन बात में जब मन शान्थ हो जाता है और परिस्टिती भी सुदर जाती है, तब उसे यह एहसास होता है कि बात इतनी बड़ी भी नहीं थी, कि मैंने इस तरह सब के साथ दुर्व्यवार किया इसलिए कहता हूँ, कुछ भी हो, अपने मन को नियंतरन में रखो, शान्थ रखो, और ये तब संभव है जब तुम रोज ध्यान करो, ध्यान करोगे तो मन शान्थ रहेगा गुसा आए तब भी मन को शान्थ रखो, एक से दस तक गिनों और साइं साइं का जब करो, तो अपने आप ही मन शान्थ हो जाएगा, मैं मदद करूँगा तुम्हारी अगले एक हफ्ते में तुम्हे एक अच्छी खबर दूँगा बच्चे, मेरी लीला का अनुभव होगा तुम्हे, खुश रहो और खूब मुस्कुराओ, मेरा बहुत बहुत आशिरवाद है तुम्हारे साथ